नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारा यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर हम top ten small cap mutual fund के बारे में देखने वाले हैं, जिनकी की रिटर्न के हिसाब से रैंकिंग डिसाइड किया है कि कौन से फंड टॉप में होगा और कौन सा फंड बॉटम में होगा। क्योंकि जब भी आप किसी फंड में इन्वेस्टमेंट करने की कोशिश करते हैं तो वहाँ पर आपको ये देखना होता है कि किस तरीके का यह फंड है, कितना ये Returns दे रहा है और आने वाले समय में भी क्या ये इसी तरीके से Returns देगा। तो इसी कैटेगरी के अंदर टॉप टेन ऐसे small cap mutual fund को हमने इस वीडियो के अंदर निकाला है, जहाँ पर आपको रैंकिंग वाइज देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले आपको टॉप में दिखेगा H D F C small cap fund. H D F C small cap fund का Returns आप देखेंगे तो लास्ट वन ईयर में 41.30 परसेंट का रहा है, जो कि सबसे ज्यादा अच्छा Returns इस फंड ने अभी तक दिया है। इसके बाद में आप देखेंगे तो सेकंड नंबर पे है Quant small cap fund. Quant small cap fund ने अभी पिछले एक साल में 39.60% का Returns दिया है। इसके बाद आता है थर्ड नंबर पर Franklin India small cap fund. Franklin India small cap fund ने 36.50% का Returns लास्ट वन ईयर के अंदर अभी दिया है। फोर्थ नंबर पे आता है Nippon India small cap fund. Nippon India small cap fund ने लास्ट वन ईयर में 36% का Returns दिया है। दोस्तों, फिफ्थ नंबर पे है Tata small cap fund. Tata small cap fund ने 34.50% का Returns लास्ट वन ईयर में दिया है। सिक्स नंबर पे है HSBC small cap fund. HSBC का फंड ने लास्ट वन ईयर में 30.30% का Returns दिया है। वहीं सेवंथ नंबर पे है ITI small cap fund. ITI small cap fund में लास्ट वन ईयर में 29.90% का Returns दिए हैं। और आठवें नंबर पे आता है DSP small cap fund. DSP small cap fund ने लास्ट वन ईयर में 28.40% का Returns दिया है। दोस्तों, नौवें नंबर पे आता है Sundaram small cap fund. Sundaram ने लास्ट वन ईयर में 28.00% का Returns दिया है, यानी कि 28% का Returns इस फंड ने लास्ट वन ईयर में दिया है। इस कैटेगरी में टेंथ नंबर पे Invesco India small cap fund आता है, जिसने 27% का Returns दिया है। दोस्तों, आपके दिमाग में और भी कई ऐसे स्मॉल कैप फंड के नाम आ रहे होंगे, तो जो भी ऐसे स्मॉल कैप फंड हैं अगर आप उनको देखेंगे तो उनका Returns इनसे कम है, इसलिए इस कैटेगरी के अंदर उनका नाम नहीं लिया है। बाकी का दोस्तों आपको अगर ये जितने बताए गए फंड्स हैं उनमें देखेंगे तो सबसे टॉप पे आपको एच डी एफ सी का स्मॉल कैप फंड दिखेगा। स्मॉल कैप फंड काफ़ी रिस्की फंड होता है क्योंकि ये छोटी कंपनियों का इन्वेस्टमेंट होता है इनमें, तो बहुत ही ज़्यादा Returns के साथ साथ इसमें रिस्क भी होता है, क्योंकि यहाँ पर सडनली अगर ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कंपनी नहीं करती है तो उसके Returns भी काफ़ी डाउन जाते हैं। तो बाकी का दोस्तों अभी ये वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में जाकर के कमेंट्स करके बताएं, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ में अगर आपको वीडियो पसंद आए तो उसे शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन दबा दें ताकि नेक्स्ट वीडियो जो इस चैनल पर अपलोड हो उसका भी notification सबसे पहले आपके पास में आए। धन्यवाद।